इस साल होने वाले राज्यों के विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार National Pension System यानी NPS में बदलाव कर सकती है। सरकार NPS में बदलाव करके उसमें Guaranteed Pension का प्रावधान शामिल कर सकती है, जिसके तहत कर्मचारियों के अंतिम वेतन के 35 से 40 फीसद Pension देने का प्रावधान होगा। सर, केंद्र सरकार भी हरकत में है क्योंकि पुरानी Pension का जोर मांग है जो लगातार जोर पकड़ती जा रही। आपको लगता है इस तरीके की अगर कोई व्यवस्था आई तो उससे ओपीएस की मांग रुक पाएगी?
ओपीएस की मांग को रोकने के लिए ही ये कोशिश की गई है। अच्छा, ओपीएस के मॉडल को पुराने अपने पूरे ढांचे में राज्य सरकारों ने लागू कर दिया और उसके बाद सर, केंद्र सरकार पर यह गहरा दबाव था चुनावों के करीब और आने वाले चुनावों को देखते हुए कुछ तो ऐसा किया जाए जिससे सरकारी कर्मचारियों को किसी तरह से संतुष्ट किया जा सके। जो नई व्यवस्था है जिसके बीच बीच के, के लिए कमेटी भी बनाई गई थी, वो बातचीत चल रही है, उसमें एक, एक हिस्सा Pension का जो रिटायरमेंट पर मिलता उसे Guaranteed Pension के तौर पर बदल दिया जाए। आंध्र प्रदेश का एक मॉडल है जो कि प्रस्ताव में है, पर कहीं ना कहीं पुरानी Pension योजना को लेकर जो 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 विरोध था, नई Pension योजना के खिलाफ जो विरोध था और पुरानी Pension योजना की जो मांग थी और उस पर जिस तरह से कुछ राज्य सरकारों ने केंद्र सरकार का दबाव अलग करके फैसला लिया, उस दबाव का राजनीतिक असर दिखाई देने लगा है। और इसलिए भारत की जो नई Pension स्कीम है उसमें बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। करीब करीब 35 से 40 परसेंट के आसपास की Pension रिटायरमेंट के समय Guaranteed Pension के तौर पर लाई जा सकती है। कैसे लागू होगा, इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, किस तरह से इसके फंड तैयार होंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन ऐसा लगता है कि चुनावों की तैयारी के से की रोशनी में में नई Pension स्कीम में यह बड़ा बदलाव अब लगभग तय है।